आज हम बनाएंगे बाफले स्पेशल तरीके से, एकदम सॉफ्ट और बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट और स्पेशल दाल के साथ। नमस्कार, NishaMadhulika डॉट कॉम में आपका स्वागत है। तो बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले डो बनाएंगे। तो ये दो कप गेहूं का आटा और बाटी अच्छी क्रिस्पी बने इसके लिए ये आधा कप सूजी, सूजी बारीक या मोटी कोई भी ले सकता है। एक छोटी चम्मच से थोड़ा सा कम नमक है या स्वाद अनुसार, और ये तीन चौथाई छोटी चम्मच अजवाइन। अजवाइन को थोड़ा सा क्रश करके डालते हैं। थोड़ा सा बीच में जगह बना लेंगे। तीन टेबलस्पून घी, एक चौथाई कप दही, इससे बाटी में अच्छा टेस्ट और सॉफ्टनेस आएगी। चौथाई छोटी चम्मच बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा डालने से बाटी अच्छी फूलती है, ठोस नहीं बनती। हल्के गुनगुने पानी की सहायता से थोड़ा सा सख्त आटा गूंथेंगे, जैसा पूरी के लिए आटा गूंथा जाता है बिल्कुल वैसा ही। आटा गूंथ कर तैयार कर लिया। हल्का सख्त आटा है। इतना आटा लगाने में तीन चौथाई कप पानी लगा है। इसे 20 मिनट के लिए ढककर रख देते हैं और जब तक डो सेट होता है तब तक बाटी के साथ परोसने के लिए चना और तुअर की दाल बना लेते हैं। ये चने की दाल ली है हमने एक चौथाई कप, वज़न में 50 ग्राम। इसको मैंने धोकर दो घंटे पहले भिगो दिया था और आप इसको तोड़कर देखेंगे तो ये कटने लगी है। दाल नरम हो गई है, जल्दी से कुक हो जाएगी। वैसे चने की दाल कुक होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। और ये अरहर की दाल, ये आधा कप है, वज़न में 100 ग्राम। अरहर की दाल को हमने दो बार अच्छी तरीके से धोया और थोड़ा पानी डालकर भिगो दिया। जब तक मसाला तैयार करूंगी तब तक ये भीग कर तैयार हो जाएगी। दाल को बनाने के लिए ये कुकर ले लिया, इसमें दो टेबलस्पून घी डाल देंगे। गरम घी में डालेंगे हम ये साबुत मसाले, दस काली मिर्च, तीन लौंग, एक सिनेमन का टुकड़ा और एक बड़ी इलायची को छील कर ले लिया है। ये इलायची के दाने घी में डाल देते हैं और इन्हें थोड़ा सा सिकने देते हैं। अब डालते हैं जीरा, तीन चौथाई छोटी चम्मच, और इसे भून लेते हैं। एक पिंच हींग, आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर। हल्का सा भूना इन सबको, फ्लेम धीमी कर दी। एक बड़ा सा टमाटर, पौना इंच अदरक का टुकड़ा और दो हरे मिर्च। इसका ये पेस्ट बना लिया है।
फ्लेम को थोड़ा मीडियम कर लेंगे। अब टमाटर के साथ मसालों को भूनेंगे, थोड़ी थोड़ी देर में चलाते रहेंगे। आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च कुटी हुई और आधा छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। कुटी हुई लाल मिर्च से इसमें तीखापन आएगा और कश्मीरी लाल मिर्च से इसमें अच्छा कलर आएगा। और मिर्च आप अपनी पसंद से थोड़ी कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और देखिए मसाले के ऊपर घी तैरने लगा है, काफ़ी थिक भी हो गया, ये भुन चुका है। अब इसमें दाल डालते हैं। तो ये चने की दाल, ये अरहर की दाल जो अभी भीगने के लिए रखी थी, मसालों के साथ थोड़ा सा इसे एक मिनट भून लेते हैं। अब इसमें डालेंगे पानी। दो कप पानी डाला है मैंने। इस समय बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना, जब दाल बाद में गाढ़ी लगेगी तब पानी और डाल देंगे। एक छोटी चम्मच नमक या स्वाद अनुसार। अब कुकर को बंद कर दीजिए और एक सीटी आने तक इसे कुक कर लीजिए। कुकर में एक सीटी आने के बाद फ्लेम को लो कर देंगे। चार मिनट और कुक करेंगे और इसके बाद फ्लेम को बंद कर देंगे और कुकर को ठंडा होने रख देंगे। कुकर को मैं उठाकर रखती हूँ दूसरी जगह और यहाँ बाटी बनाने के लिए पानी गर्म कर लेते हैं। और 20 मिनट में डो भी तैयार हो गया। थोड़ा सा हाथ पर घी लेते हैं और इसे मसल लेते हैं। ये स्मूथ हो गया। अब इससे लोइयाँ तोड़ते हैं। तो डो को आधा आधा तोड़ कर ले लिया और थोड़ा सा इसे इस तरीके से लंबाई में बढ़ा लिया और छोटे छोटे टुकड़े बना लिए इसके। ये आप अपनी पसंद से थोड़े से छोटे या बड़े बना सकते हैं, जैसी भी बाटी खाना पसंद करें। हम बाफले स्टीम करके बनाएंगे। ट्रेडिशनली इन्हें उबाल कर बनाया जाता है, लेकिन उबालने में थोड़ी सी भी चूक हो जाए तो ये फट जाते हैं या पानी में घुल जाते हैं। लेकिन स्टीम करने में ऐसी कोई दिक्कत नहीं आती, ये जल्दी और एक जैसे कुक होते हैं। बाटी को स्टीम करने के लिए हमें छलनी चाहिए। थोड़ा सा घी लगा लेते हैं। अब एक एक टुकड़ा आटे का उठाएंगे और इन्हें गोल करेंगे। बहुत ज़्यादा स्मूथ करने की ज़रूरत नहीं है इन्हें, तो बस गोल करना है। ये गोल हो गया, लगा देते हैं छलनी के ऊपर। इन्हें थोड़ी थोड़ी दूर पर रखेंगे क्योंकि अभी ये फूलेंगी। ये गोले बनाने में बिल्कुल टाइम नहीं लगता। ये जो पानी हमने गर्म करने के लिए रखा था उबल रहा है, अच्छी सी स्टीम आ रही है। इसके ऊपर रख देते हैं ये छलनी। कोई भी ऐसा बर्तन ले लीजिए जिसके ऊपर छलनी आ जाए और इसे ढककर मीडियम हाई फ्लेम पर पंद्रह मिनट तक स्टीम होने दीजिए।
पंद्रह मिनट में हमारी ये बाटियाँ कुक होकर तैयार हैं। इन्हें चेक करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। फ्लेम को बंद कर देते हैं और आप देख रहे हैं इनके बीच बीच में कितना स्पेस था, काफ़ी कम हो गया है। अच्छी फूली है ये। अब इन्हें क्रिस्प करना है तो हम इन्हें ओवन में भी कर सकते हैं, गैस पर कढ़ाई में भी कर सकते हैं। हम दोनों तरीके से कर लेते हैं। इन्हें हल्का सा ठंडा कर लिया। ये ओवन की ट्रे सबसे पहले बनाते हैं ओवन में। ओवन को पहले से ही प्रीहीट कर लिया है। इसे हमने 230 डिग्री सेंटीग्रेड पर सेट किया है। पहले हमने 10 मिनट के लिए बेक होने देते हैं। ये ऊपर की ओर से हल्की हल्की लाल हो गई है, लेकिन हमें थोड़ी सी ज़्यादा ब्राउन करनी है। ट्रे को हम पलट कर लगा देते हैं ताकि ये चारों ओर से अच्छी सीख सके और इन्हें 10 मिनट तक बेक होने देते हैं, क्योंकि अभी ये बहुत ही कम बेक हुई थी। इन्हें 10 मिनट और बेक कर लिया था और देखिए कितना सुनहरी अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है। अच्छी क्रिस्प हो गई है ऊपर से, नीचे की ओर से भी बढ़िया ब्राउन सिक गई है। बहुत गर्म है लेकिन अभी ये। तो इन्हें हम घी में डिप कर लेते हैं। एक एक बाटी को डिप करके निकाल लेते हैं और गरम ही गरम इन्हें घी में डिप करना है ताकि घी अच्छे तरीके से इनके ऊपर लग जाए। अगर आपको ज़्यादा घी लगाना है तो इन्हें क्रश करके घी में डुबा दीजिए, लेकिन अगर आपको कम घी खाना है तो आप इन्हें ऐसे ही डुबा कर निकाल लें। अगर बहुत ज़्यादा कम घी खाना है तो घी में डुबाने की ज़रूरत भी नहीं है, इनके अंदर घी तो पड़ा ही है, वैसे भी टेस्टी लगती हैं। स्टीम की हुई अभी ये छः बाटी बची हुई है, इन्हें हम पैन में सेकेंगे। ये दो तीन चम्मच घी इन्हें शैलो फ्राई कर रहे हैं हम, डीप फ्राई नहीं कर रहे। आप चाहे तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। शैलो फ्राई करने के लिए इन्हें चपटा करेंगे। इन्हें रखा हथेली पर और थोड़ा सा दबा दिया। ये देखिए मैंने ऐसा बना लिया इसे। ये बहुत जल्दी से क्रिस्प हो जाएंगी। और फ्लेम को लो मीडियम रख लीजिए। दो तीन मिनट इन्हें नीचे की ओर से सिकने देते हैं, फिर पलटते हैं। इसे सिकते हुए तीन मिनट हो गए, इन्हें पलट के देखते हैं। हाँ देखिए हल्की हल्की सी गुलाबी होने लगी हैं। तो एक बार पलट देते हैं, फिर से पलट लेंगे। इन्हें दोनों ओर से अच्छी गुलाबी होने तक सेक लीजिए। इधर ये दूसरी ओर भी तीन मिनट सिक गई। इन्हें पलटते हैं और देखिए कितनी अच्छी ब्राउन हो रही हैं ये, फटाफट बन जाती हैं। ओवन में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है, लेकिन कढ़ाई में तो बहुत जल्दी सिक कर तैयार हो जाती हैं। थोड़ा सा इन्हें और सेकते हैं। और ये देखिए दोनों ओर से कितनी बढ़िया सी ब्राउन हो गई। इसे दोनों ओर हमने तीन तीन मिनट सेका, डेढ़ मिनट और, टोटल लगे सात आठ मिनट और ओवन में टाइम लगा बीस मिनट। बाटियां तैयार हो गई। अब कुकर खोल के दाल को देखते हैं।
दाल पूरी बन चुकी है, लेकिन ये काफ़ी गाढ़ी दिख रही है। वैसे तो बाटी के साथ गाढ़ी दाल खाते हैं, लेकिन थोड़ी सी ये ज़्यादा गाढ़ी है। फ्लेम ऑन कर दी और आधा कप पानी। और अब दाल की कंसिस्टेंसी देखिए। बाकी आप अपने हिसाब से जितनी गाढ़ी या पतली दाल चाहिए उसके हिसाब से पानी डाल लीजिए। अब सबसे लास्ट में इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल देते हैं और ये दाल तैयार हो गई। आप चाहें तो दाल के ऊपर एक तड़का और लगा सकते हैं। बाफला बाटी और इनके साथ स्पेशल दाल परोसने के लिए तैयार है। इन्हें बनाने में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी और आप इसे ज़रूर बनाइए और मुझे ये भी बताइए आपको कैसे लगी। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि मेरी आने वाली रेसिपीज के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें।